हेलो फ्रेंड्स, लेके आ गए हैं आपके लिए विंटर स्पेशल gobhi ka paratha. बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और साथ ही स्वाद स्वादिष्ट होता है। इसे हम विंटर में बना के एंजॉय करते हैं। तो चलिए रेसिपी को अब हम स्टार्ट करते हैं। सर्दियों में एकदम अच्छी अच्छी सी गोभी मिलती है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एकदम फ्रेश यहाँ पे हमने तीन गोभियाँ ली हैं। आप इसे लंच में, डिनर में या फिर इसे आप नाश्ते में भी प्रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम गोभी को साफ़ कर लेते हैं फ्रेंड्स। और इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एंड तक देखिएगा। आप देख सकते हैं एकदम कसे फूल की ये गोभी है और इसमें बिल्कुल भी कीड़े नहीं है। हमने इसको अच्छी तरीके से देख लिया है। तो जब कभी भी आप गोभी का चुनाव कीजिए तो इस तरीके से कसी गोभी लीजिए, इसमें कीड़े नहीं होते हैं। gobhi ka paratha हम कई तरीके से बनाते हैं। आज हम आपके साथ पहली रेसिपी शेयर कर रहे हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे कद्दूकस के मोटे वाले पार्ट से हम गोभी को कस लेंगे। तो फिलिंग को हम फ्राई करके बनाने वाले हैं, इसीलिए हमने इसके मोटे वाले पार्ट से कद्दूकस किया है। लेकिन अगर आप इसे बिना फ्राई करके बनाना चाहते हैं फ्रेंड्स तो आप इसे महीन वाले पार्ट से ही कद्दूकस करिएगा। तो ये लीजिए, गोभी को हमने अच्छी तरीके से कद्दूकस कर लिया है। यहाँ पे हमने थोड़े से लहसुन, मिर्ची, अदरक और हींग को क्रश कर लिया है खल्लड़ में। पराठे को थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए यहाँ पे हमने इस तरीके का फ्लेवर लिया है फ्रेंड्स। अब जितना आपको पराठा बनाना है उस हिसाब से आप आटा ले लीजिए। यहाँ पे हमने पाँच सौ ग्राम आटा ले लिया है। अब यहाँ पे आटे में हम थोड़ी सी अजवाइन डाल देंगे फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है इसका फ्लेवर पराठों में। तो अब आधा चम्मच अजवाइन डालने के बाद हम इसमें डाल देते हैं फ्रेंड्स स्वाद के अनुसार नमक। तो यहाँ पे हमें नमक समझ कर ही डालना है, क्योंकि जो हम फिलिंग बनाएंगे उसमें भी हम नमक डालेंगे, इसलिए नमक ज़्यादा ना हो जाए। अब पराठे को मुलायम और खस्ता बनाने के लिए यहाँ पे हम डाल देते हैं थोड़ा सा मोयम। आप जो भी घी तेल खाते हो वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। अच्छी तरीके से सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका सॉफ्ट डो बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए, हमने आटे का डो बना करके तैयार कर लिया है फ्रेंड्स। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल लेंगे। इस तरीके से हम इसे आटे पे लगा करके इसे और नीट कर लेंगे ताकि हमारा जो डो है वो अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए। अगर आप इस तरीके से आटा लगाते हैं तो आप खुद देखेंगे आपका पराठा एकदम सॉफ्ट बनेगा। तो चलिए अब हम फिलिंग तैयार कर लेते हैं। फिलिंग बनाने के लिए हमने कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में डाल देंगे सरसों का तेल। यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा तेल नहीं लेना है, यहाँ पे सिर्फ दो चम्मच तेल हमने लिया है। डाल देंगे। गर्म होते ही इसमें हम आधा चम्मच राई। राई के तड़क जाने के बाद अब हम यहाँ पे डाल देंगे वन फोर्थ चम्मच जीरा और जीरा को डालने के बाद डाल देते हैं करी पत्ता। तो विंटर में करी पत्ता का सेवन हमें ज़रूर करना चाहिए, इसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में एंटीबायोटिक पाया जाता है।
और ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है।
तो यहाँ पे क्रश किया हुआ लहसुन, मिर्ची और अदरक का पेस्ट जो हमने तैयार किया था उसको हम इसमें डाल देंगे फ्रेंड्स। हमने यहाँ पे थोड़ा सा हींग भी डाला हुआ है इसमें, सॉरी हम आपको बताना भूल गए थे। अच्छी तरीके से इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो अच्छी तरीके से फ्राई करने के बाद यहाँ पे हमने लिया है दो बारीक कटी हुई प्याज और चार से पाँच हरी मिर्ची बारीक कटी हुई। तीखा आप अपने स्वाद के अनुसार पराठे में रख सकते हैं फ्रेंड्स। अगर आप बच्चों के लिए ये बना रहे हो तो मिर्ची को आप इसमें कम डालें और इसे आप बच्चों के टिफिन बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो अब कद्दूकस किया हुआ गोभी भी हम इसमें डाल देंगे और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से हम मसाले में मिला लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरीके से। तो इस प्रोसेस को हम मीडियम फ्लेम पे ही करेंगे। अब डाल लेते हैं कुछ सूखे मसाले। डाल दिया है यहाँ पे हमने वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर और यहाँ पे हमने डाल दिया है एक पैकेट मैगी का मैजिक मसाला और साथ में हमने इसमें गरम मसाला भी मिला करके डाला है। इससे पराठा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। तो चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं स्वाद के अनुसार नमक और नमक को डालने के बाद अच्छी तरीके से सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद अब इसे दो से तीन मिनट के लिए ढक देंगे ताकि ये और अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब हमने यहाँ पे लिया है एक चम्मच सत्तू का पाउडर, इसको भी हम फिलिंग में डाल देंगे। इसे डालने से गोभी का मॉइस्चर अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो जाएगा फ्रेंड्स और पराठा बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनेगा। तो चलिए एक बार फिर से इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। अगर आपके पास सत्तू नहीं है तो आप उसकी जगह बेसन का भी यूज़ कर सकते हैं।
अब गोभी का मॉइस्चर अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो चुका है फ्रेंड्स और गोभी पक भी चुकी है। तो अब डाल देते हैं ऊपर से हम कटी हुई हरी धनिया।
गैस की फ्लेम को हमने बंद कर दिया है। अब हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं और हमारी फिलिंग बन करके एकदम रेडी है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल देंगे ठंडा होने के लिए। तो अब हम अपने डो को भी चेक कर लेते हैं फ्रेंड्स।
आटा अच्छी तरीके से सेट हो चुका है। अब हम इसे एक मिनट के लिए और नीट कर लेते हैं फ्रेंड्स।
तो अब आपको जितना भी बड़ा छोटा बड़ा पराठा बनाना है उस हिसाब से आप आटे की लोई को ले लीजिए फ्रेंड्स। आटे को दोनों तरफ डस्ट करके अब हम इसकी कटोरी बना लेंगे फ्रेंड्स। तो जिस तरीके से हम आलू का पराठा बनाते हैं उसी तरीके से हम इसकी भी इसी तरीके से कटोरी बना लेंगे और फिलिंग को इसमें भर देंगे फ्रेंड्स। चलिए अब गोभी की फिलिंग को हम इस तरीके से चम्मच की हेल्प से इसमें डाल देते हैं। इस तरीके से अच्छी तरीके से अंगूठे से प्रेस कर करके आप पहले इसकी पोटली बना लीजिए फ्रेंड्स और इसको अच्छी तरीके से पैक कर लीजिए। जो इसका एक्स्ट्रा पार्ट होगा उसको हम इस तरीके से निकाल के हटा लेंगे फ्रेंड्स और अच्छी तरीके से अब हम इसे बेल लेंगे। ये देखिए लोई एकदम तैयार है। हल्का सा आटे को इसमें डस्ट कर देते हैं फ्रेंड्स और इसे हम बेल लेते हैं। एकदम हल्के हाथ से आप इसे बेलिएगा वरना फिलिंग बाहर आ जाएगी। तो बिल्कुल आपको इसे एकदम हल्के हाथों से बेलना है फ्रेंड्स वरना फिलिंग जो है इसकी बाहर आ जाएगी। इसे हल्के हाथ से बेलने से ये देखिए फिलिंग बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगी, पराठा बिल्कुल भी फटेगा नहीं। तो तवा हमने चढ़ा दिया था गर्म होने के लिए। चलिए अब फटाफट से पराठे को बना लेते हैं। जैसे ही इसकी एक साइड हो जाएगी हम इसको पलट देंगे फ्रेंड्स। और जो भी आप रिफाइंड घी खाना पसंद करते हैं उसको इस तरीके से लगा करके स्प्रेड करके आप सेक लीजिए पराठा। दोनों तरफ से अच्छी तरीके से हमें इसे सेक लेना है। बहुत ही ज़्यादा हाई फ्लेम में आप पराठे को मत सेकिएगा, एकदम लो टू मीडियम फ्लेम में। ये देखिए पराठा कितनी अच्छी तरीके से सेक रहा है। इसी तरीके से फटाफट हम सारे पराठे बना करके तैयार कर लेंगे फ्रेंड्स।
तो ये पराठे फूलते कम है लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और टेस्टी होते हैं फ्रेंड्स। अच्छी तरीके से सारे पराठे को अब हम एक एक करके सेक लेते हैं। तो अगर आज की पराठे की ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आ रही होगी फ्रेंड्स तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी। चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर दिया करिए ताकि जो भी वीडियो हमारी आए सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले। तो ये लीजिए सारे पराठे हमारे बन करके तैयार हो गए हैं। अब हम आपको दिखाते हैं कितने ज़्यादा सॉफ्ट पराठे ये बने हुए हैं और इसमें फिलिंग भी कितनी अच्छी तरीके से भरी हुई है फ्रेंड्स। ये देखिए काफ़ी ज़्यादा गर्म पराठा है और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से चारों तरफ से इसकी फिलिंग जो है वो भरी हुई है फ्रेंड्स। चाय के साथ तो ये पराठा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। चलिए अब हमने पराठे को यहाँ पे सर्व भी कर दिया है। टेस्टी सा अमेजिंग सा पराठा हमारा बन करके रेडी हो गया है फ्रेंड्स। आशा करते हैं आज की रेसिपी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।